Hello children, class10 CBSE वाले बच्चे, मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, आपका मेरे चैनल remedialteaching पे बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज मैं आपके सेकंड टर्म के हिसाब से कुछ क्वेश्चंस लेकर आई हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और इन क्वेश्चंस को मैंने जो आपका चैप्टर है, जो आपका चैप्टर लास्ट में है, बहुत आवर एनवायरनमेंट, और it is very very important questions, और आप इनको थोड़ा सा ध्यान से देखिए। ओके, इसमें देखिए आपको क्वेश्चन जो CBSE के बच्चे हैं उनको मैं बता दूं, उनका जो क्वेश्चन पेपर सेट होगा वो तीन सेक्शन में डिवाइड होगा। एक तो Section-A होगा, एक होगा सेक्शन बी होगा, अ, Section-A plus section B plus section C. तो Section-A जो होगा इसमें आपको क्वेश्चन जो करने होंगे पंद्रह क्वेश्चंस टोटल आपके आएंगे। किसमें? पेपर में। फिफ्टीन क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन नंबर होंगे आपके फिफ्टीन। टोटल फिफ्टीन क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और ऑल क्वेश्चंस करने कंपलसरी हैं, ठीक है। और क्या होगा आपको Section-A में जो होगा, Section-A जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, ये Section-A से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, इसमें आपको सेवन क्वेश्चंस मिलेंगे। क्वेश्चन, अ, अ, सेवन क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। ओके, सेवन क्वेश्चंस यहाँ से आएंगे और वो कितने मार्क्स के होंगे? सेवन क्वेश्चंस ऑफ टू मार्क्स, ये दो दो मार्क्स के होंगे जो कि Section-A में आएंगे। ओके, और ये सभी क्वेश्चंस आपको करने ज़रूरी होंगे, कंपलसरी हैं, सभी क्वेश्चंस आपको करने ही पड़ेंगे। अब हम चलते हैं कि क्वेश्चन सेक्शन बी। अब इस सेक्शन बी में जो होगा, ये सेक्शन बी, इसमें आपको जो मिलेंगे सिक्स क्वेश्चंस मिलेंगे, six questions, six questions of three marks, of three marks. ये थ्री मार्क्स के आपको छः क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। क्लियर। अब हमारा रह गया Section-C। Section C जो होगा ये केस बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, इसमें ये दो क्वेश्चंस मिलेंगे, question two questions, two questions provided, only one, इसमें आपको चॉइस मिलेगा, only one is, uh, only one आपको attempt, only one will attempt. Clear. तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे Section-A में कितने क्वेश्चंस आएंगे, सेक्शन बी में कितने आएंगे, कितने मार्क्स के होंगे और सेक्शन सी में कितने होंगे। क्लियर। और इसमें भी आपको देखो चॉइस पहले नहीं दी हुई है, लेकिन चॉइस जो है वो, अ, जो क्वेश्चंस हैं उन्हीं के बीच में, अ, दी जाएगी। जैसे कि मैंने यहाँ पे जो पेपर बनाया है, जो सैम्पल पेपर है जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का है, यहाँ मैंने क्वेश्चन वन लिखा है, क्वेश्चन वन दिया है, फिर मैंने दूसरी लिखा है और करके इसी का एक पार्ट और दिया। अब ये चॉइस आपकी हो गई इंटरनल, सभी क्वेश्चंस आपको करने हैं, लेकिन ये इंटरनल जो चॉइस है ये आपको मिलेगी। जैसे एक क्वेश्चन में दो पार्ट हैं, अब दोनों में से आप कोई सा भी एक पार्ट कर सकते हैं। और जो एक बात और बच्चों के, यहाँ पर मैंने Section C जो बताया, Section C में आपके 4 मार्क्स के ये 2 क्वेश्चंस होंगे, 2 क्वेश्चंस और 4 मार्क्स। तो इस तरीके से हमारे मार्क्स बनेंगे और टोटल मार्क्स वही, अ, 40 मार्क्स का पेपर होगा आपका। टोटल, टोटल मार्क्स जो होंगे वो हमारे होंगे 40, 40 मार्क्स का हमारे पास पेपर आएगा। क्लियर? तो Section A होगा 2 मार्क्स का, उसमें 7 क्वेश्चन मिलेंगे। Section B होगा जिसमें 6 क्वेश्चन मिलेंगे और 3 मार्क्स के होंगे। और, अ, सेक्शन, अ, सी में होंगे 2 क्वेश्चंस, इन 2 क्वेश्चंस में से आपको केवल एक करना है, 2 में से केवल एक करना है। क्लियर? तो अब हम चलते हैं अपनी इसकी तरफ, क्वेश्चंस की तरफ जो मैं आपके लिए लाई हूँ। These are very very important और ये आपके Section A से रिलेटेड है जो कि 2 मार्क्स वाले क्वेश्चंस हैं। क्लियर? तो चलते हैं, अ, सम, यहाँ मैंने लिखा है some important question for 2 marks each. अब क्वेश्चन 1 है, क्वेश्चन 1 का पहला पार्ट है, ये है ए और ये है बी। इसमें आपको चॉइस है, ये भी क्वेश्चन 1 है, ये भी क्वेश्चन, अ, 1 ही है। इसको हम ए बी ना लिख के क्वेश्चन 1 और क्वेश्चन 1 ही लिखेंगे, ये क्योंकि यहाँ पे चॉइस दी हुई है। क्लियर? क्वेश्चन है what will happen if we kill all the organism in one trophic level. क्या होगा अगर हम एक ट्रॉपिक लेवल में से किन्हीं सारे ऑर्गेनिज्म को, उस ट्रॉपिक लेवल के ऑर्गेनिज्म को हम क्या करेंगे, किल कर देंगे या मार देंगे। तो बच्चों इसका जो आंसर होगा वो होगा कि if we will kill all the organism of one trophic level it will create a disturbance. क्या होगा कि it will, it will create a disturbance. किस में डिस्टर्बेंस होगा? देखिए बच्चों, जो एनर्जी फ्लो हो रही है वन ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में जा रही है, एक तो उसी में सबसे बड़ा डिस्टर्बेंस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर किसी भी ट्रॉपिक लेवल के ऑर्गेनिज्म को हम ख़त्म करेंगे तो वो एनर्जी का फ्लो ही रुक जाएगा। आगे नेक्स्ट जो उसमें एनर्जी ट्रॉपिक लेवल पे, नेक्स्ट जो ट्रॉपिक लेवल पे जो एनर्जी जाएगी वो नहीं जा पाएगी और ऑर्गेनिज्म क्या होगा, मर जाएगा, है ना। एक को तो हम एक ट्रॉपिक लेवल के तो एनिमल्स को हम मारेंगे, लेकिन अगले वाला जो है वो एनर्जी ना मिलने की वजह से ही मर जाएगा। क्लियर? तो क्या होगा, it will create a disturbance. और क्योंकि हर ट्रॉपिक लेवल क्या होता है, इंटरडिपेंडेंट होता है। Each, each trophic, each trophic level is interdependent, interdependent. हर ट्रॉपिक लेवल एक दूसरे से, एक दूसरे पे डिपेंड होता है। जैसे कि, कि ग्रास को कौन खाता है, ये ग्रास है, इसको कौन खाएगा, डियर खाता है ना, डियर खाएगा। और अगर डियर, अ, और डियर को कौन खाएगा, डियर को खाएगा लॉयन खाएगा। अब अगर हम ऑल द लॉयन या इन लॉयंस को हम क्या करेंगे, किसी भी एक टॉपिक लेवल को ख़त्म कर दिया, किसी भी एक टॉपिक लेवल को ऑर्गेनिज्म, सपोज मैंने इस लॉइन को, ये हमारा समझो थर्ड टॉपिक लेवल है, ये थर्ड टॉपिक लेवल है। अब हम इसको क्या करेंगे कि इसके सारे ऑर्गेनिज्म के इस लेवल के टॉपिक लेवल के ऑर्गेनिज्म को ख़त्म कर दिया, तो क्या होगा कि ग्रास जो होगी वो कौन खा लेगा, डियर तो खा लेगा, लेकिन डियर की पॉपुलेशन इतनी बढ़ जाएगी कि उसके लिए ग्रास का प्रोड्यूसर, जैसे एज ए प्रोड्यूसर काम कर रहा है ग्रास, वो उतनी ग्रास होनी चाहिए, क्योंकि डियर की पॉपुलेशन कम हो और उसको अपना खाना मिलता रहे, इसीलिए लॉन है। अब हमने लॉन को ख़त्म कर दिया और डियर ही डियर होने लगे, तो उनको जितने ज़्यादा क्या होंगे कंज्यूमर होंगे, उतने ज़्यादा प्रोड्यूसर का होना भी ज़रूरी है। क्लियर? जिससे क्या हो जाएगी, और जितने डियर होंगे उनको खाने के लिए ग्रास चाहिए। अब ग्रास ही ग्रास लगातार खाते जाएंगे तो क्या हो जाएगी, हमारी जो लैंड हो जाएगी, लैंड बिकम क्या हो जाएगी, बैरन। बैरन मीन्स कि वो उपजाऊ नहीं रहेगी और एकदम बेकार हो जाएगी, वहाँ पे कुछ भी नहीं उग सकता है। ओके, तो अल्टीमेटली लीड टू, ये बैरन जब हो जाएगी तो ये क्या हो जाएगी, it, uh, it ultimately, it ultimately lead, ये जब बैरन हो जाएगी तो कौन सा इरोजन, तो ये हो जाएगा सॉइल इरोजन क्रिएट कर देगा। क्लियर? तो ये सब चीज़ें हमारी होंगी, हमें जो कि अपने आंसर में लिखना है कि what will happen, happen if we kill all the organism in one trophic level. देखिए हर पहला ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि each trophic level is interdependent, जो हर ट्रॉपिक लेवल है वो एक दूसरे पे डिपेंड होता है। क्लियर? चलते हैं अपने सेकेंड चॉइस वाले क्वेश्चन की ओर, जो कि यहाँ दिया है, in an situation what will happen if an aquarium some fish and plants have died. देखिए बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से देखिए कि क्या होगा। देखिए बच्चों, एक पॉन्ड और एक, एक pond, pond ecosystem, pond ecosystem या हम कहें लेक इकोसिस्टम, ओके, एक ही तरीके के हैं, पॉन्ड कहिए तो ये क्या है, ये दोनों नेचुरल इकोसिस्टम है, नेचुरल इकोसिस्टम है। नेचुरल इकोसिस्टम क्यों है मैं अभी आपको बताती हूँ। यहाँ पर all organism of the food chain are available. इस वाले उसमें जो नेचुरल है वहाँ पर क्या होता है नेचुरल इकोसिस्टम में कि all the, all the organism, all the organism of the food chain, of the food chain are food chain are available. यहाँ पर सभी फूड चेन के जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं वो अवेलेबल होते हैं। If any organism die they are decomposer there are. और यहाँ पर क्या होगा कि अगर पॉन्ड में सपोज कि फिश क्या हुई, डाई हो गई, फिश डाइट, तो या कुछ प्लांट हैं जो फाइटोप्लैंक्टन हैं जो कि प्लांट कहाँ पर होते हैं, इनमें पॉन्ड में होते हैं, लेक में होते हैं, तो ये क्या हुआ, प्लांट्स, सपोज प्लांट्स डाइड और फिशेस जो होती हैं वो डाइट हो गई। अब क्या होगा, इनके ऊपर कौन वर्क करता है, ये वर्क करेगा decomposer. Decomposers will, will activate, activate to किस लिए, to decompose, decompose the body of the body of the dead organism. और डेड ऑर्गेनिज्म जो हो जाते हैं उन पे वर्क करने के लिए कौन वर्क, अ, आएगा, डिकम्पोजर, जो कि वहाँ पर प्रेजेंट है, नेचुरल इकोसिस्टम में प्रेजेंट है, है ना। अब ये जो हमारा एक्वेरियम है, एक्वेरियम में इनकम्प्लीट इकोसिस्टम होता है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ इन एन एक्वेरियम। एक्वेरियम में, एक्वेरियम में क्या होता है, artificial, artificial ecosystem. Artificial ecosystem का मतलब है कि हम यहाँ पर abiotic component are not present. जो एबायोटिक कंपोनेंट है, abiotic component, abiotic components are not present here, are not present here. Clear? तो यहाँ पे एबायोटिक कंपोनेंट नहीं होंगे। अगर कोई फिश यहाँ पर मर जाती है एक्वेरियम में या कोई प्लांट डेड हो जाता है तो एबायोटिक कंपोनेंट तो है ही नहीं, ये तो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम है जो कि मैन मेड है, आ-, हमने बनाया है। तो एबायोटिक जब कंपोनेंट नहीं होंगे तो इट मीन्स कि एबायोटिक कंपोनेंट मतलब कि डिकम्पोजर, डिकम्पोज कौन करेगा, ऑर्गेनिक सब्सटेंस और बॉडी को, डाइड ऑर्गेनिज्म की बॉडी को कौन डिकम्पोज करेगा जब डिकम्पोजर तो है ही नहीं, डिकम्पोजर्स आर नॉट देयर। तो क्या होगा कि ये क्या होंगे, डाइड ऑर्गेनिज्म जो होंगे दे विल रोटेन। वो क्या होंगे, जो डाइड होंगे फिश और ये प्लांट क्या होंगे, दे विल रोटेन, सड़ जाएंगे, दे विल रोटेन। और जब कोई चीज़ सड़ती है तो वो आसपास के एटमॉस्फेयर को, वाटर को भी पॉल्यूट कर देती है। तो polluting water of the aquarium का जो वाटर होगा, जो एक्वेरियम का वाटर होगा, ये क्या होगा, it turns to polluted, polluted. तो जिससे कि और जो बाकी बचे हुए फिश या प्लांट होंगे वो भी सड़ जाएंगे या मर जाएंगे और पूरा एक्वेरियम जो होता है उसका जो इकोसिस्टम है वो ख़त्म हो जाएगा। It will clear.